हाल ही में supreme court ने stridhan के बारे में एक महत्वपूर्ण फैसला सुनाया है। कोर्ट ने यह स्पष्ट किया है कि पति का अपनी पत्नी के stridhan पर कोई भी नियंत्रण नहीं होता है। stridhan वह संपत्ति होती है जो एक महिला को शादी से पहले, शादी के समय या उसके बाद उपहार के स्वरूप में मिलती है। यह उसकी निजी संपत्ति होती है और वो इसे अपने इच्छानुसार इस्तेमाल कर सकती है। supreme court ने एक मामले में एक पति को अपनी पत्नी के खोए हुए सोने के बदले में 25 लाख रुपए चुकाने का निर्देश भी दिया है, जिसमें पत्नी ने दावा किया था कि शादी के समय उसके परिवार ने उसे जो सोना उपहार में दिया था, उस सोने को शादी के बाद पति ले जाकर अपनी माँ को दे दिया और बाद में वो घर वालों के जरिए से खर्च हो गए। इसके अलावा शादी के बाद उसके पिता ने उसके पति को 2 लाख रुपयों का एक चेक भी दिया था, जो सब कुछ बाद में वापस करना पड़ा supreme court के फैसले के बाद। यह फैसला इस बात को और मजबूत करता है कि stridhan संपत्ति पति और पत्नी की संयुक्त संपत्ति बिल्कुल भी नहीं बनती है और पति का इस संपत्ति पर कोई भी स्वतंत्र अधिकार या स्वामित्व नहीं होता है। अगर पति संकट के समय में stridhan का उपयोग करता है तो भी उसे नैतिक रूप से वापस या उसके मूल्य को अपनी पत्नी को वापस करने का दायित्व होता है। इस फैसले के अनुसार एक महिला अपने पति के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर सकती है अगर वो पति stridhan संपत्ति वापस करने से इनकार करता है तो, जिसके लिए हिंदू सेक्शन एक्ट 1956 की धारा 14 और हिंदू मैरिज एक्ट 1955 की धारा 27 के तहत कार्रवाई की जा सकती है। stridhan का महत्व न केवल एक महिला की आर्थिक सुरक्षा में है, बल्कि ये उसकी स्वतंत्रता और सशक्तिकरण का भी प्रतीक है। ये एक महिला की वित्तीय स्वतंत्रता और पारिवारिक संपत्ति में से उसके हिस्से को दर्शाता है। stridhan एक सुरक्षा जाल के रूप में काम करता है जो अनिश्चित परिस्थितियों में महिलाओं को आधार प्रदान करता है ताकि उनके पास संकट के समय में एक सहारा हो। तो कृपया इस फैसले का सम्मान करें और महिलाओं को बराबर का अधिकार प्रदान करने में मदद करें। धन्यवाद।